गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स तो लड़ू गोपा लुइत मंपीस ब्लॉक की तरफ से आप सभी को रादे रादे तो फ्रेंड्स हो चुकिया है सुभा सुभा का बहुत ही टाइम हो चुकिया साड़े दस बजने जा रहे हैं और आज की मेरी सेबप जबो करती फ्रेंड्स हो चुकी है तो आज चाचा ससुर जी और चाची सांस जी आने वाली है कुछी दिर में तो मेरा आज की पूजा हो चुकी है चलिए काज उशरी का दरसन करवा देते हैं आज के उनके उलेन पोशाक जो मैंने बड़े ही प्यार सबनाई है वो ड्रेस दिखा देते आप सभी को और ब्रेकफस्ट का भी प्रिप्रेशन हो चुका है उन्होंने कहा था कि अभी कुछ दिन से जो अकजन वगएरा जा रहे हैं तो बहुत है भी खाना हो जा रहा है सभी का तो फ्रेंड्स आज मैंने चना मसाला और मूरी का आयोजन किया है ब्रेकफस्ट में और सलाथ काटक की तरफ तरफ तो देखिए फ्रेंड्स काजू चेरी काज यह प्रोसाख है क्रीम और ब्राउन कलर का मिक्स्चर है अलिक ब्राउन नहीं यह थोड़ा मरूनिस भी नहीं यह दूसरा टाइप का तोड़ा कलर है आई होप आपको नजर आ रही कि नहीं कैमरा में कुछ कलर रह कर दोग लगा दी है अभी के लिए इन विराज़मान रहने देते हैं और इन्हें आपस में बातचीत और खेल खेलने खेलने देते हैं तो चलिए उसके बाद ले चलते हैं अपको अपनी कीशन और इस तरह देखिए मिस्टू क्या कांट करके बैठी हुई है मैं किधर किध साफ करूं पूरा पाउडर एकदम निकाल के चारो और करके रखी है देखिए और पूरा एकदम सिर्जी बन गया है भस में लगा के वहने क्या बोले वहने पूरा देखिए मेरा काम एकदम पूरा बढ़ा के रख देती है यह तो फ्रेंड्स अब चलिए किचन के और चलते हैं और दिखाते हैं कितनी तयारी हुई है वहाँ पर तो चलिए चलते हैं और देखिए इस रूम में भी मिस्टू क्या कर रही है देखते हैं विबस्क किया अब विबर्स्ट किया है नब Apache क्या संड़े मचे किया है तो थोड़ा लेट से ऊचैस चलती है तो और राइमा देखिए क्या कर रही है राइमा देखिए म्योविछ बेक्पर सब्सक्त कर रहिए वहाँ पर चलिए वाह बर तो फ्रेंट्स अब मैं आ गई हूं कीचिन में और दिखाती हूं कि कितना सा तयारी हुआ है और और क्या क्या करना बाकी है तो देखिए मचली के कालिया के लिए मैंने मसाला रेडी करके रखा है और यहां पालंग शाग 5 मिसली सोबजी देखिए मैंने बनाया है और चना मसा यहां बना हुआ है नास्ता के लिए और यह जो है मेथी साग मेथी बैगन मिला के साग बहुत ही टेस्टी लगती है तो यह मैंने यहां पर रेडी किया है और कुछ कुछ करूंगी रेडी तो चलिए मेरे साथ बने रहिए और देखते रहिए लड़ू गुपल वित मंपी तो यहां पर फिस मैंने फ्राइक कर लिया है यहे कातिलमाच का तेल और फिस्ट कड़ी का मसाला रेडी हो रहा है बहुत ही टेस्टी और बेहत ही एकदम कलर फुल और बहुत ही मसाला बूने जा रही है तो फ्रेंड्स उन्हे तब काफी आते हैं ते काफी देर हो चुकी तो तब फिर मैंने लंच आपको दिखाए दिया तो फ्रेंड्स देखिए अभी रात का टाइम है तो अभी मैंने आटा गूत के रखा है रोटी के लिए और कुछ रोटीया मैंने बना ली है अभी बच्छों वगरा के लिए और सब के लिए और बाकी आटा एक्स्ट्रा गू अभी बन चुके है मिठाई वगरा तो है ही तो फ्रेंड्स मैं इस वीडियो को करती हूं यही पर एंड और रात का डिनर तो आपको दिखाए चुक्छिए अब चाचा चाची के साथ कभी दूसरे वीडियो में फिर आपको मिलाओंगी मेरे चाचा चाची ससूर चाचा जरूर कीजेगा तो फ्रेंड्स सभी के लिए राधे राधे गुड़नाइट